हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 20 नवंबर। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 20 नवंबर 2022 के मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसकी पीडीएफ और क्विज आपको एमजेटी ऐप पर मिलेगी, तो आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कल का क्विकली रिवीजन करेंगे, जिससे आप भूलो ना। कल हम लोगों ने पढ़ा था 18 नवंबर को प्राकृतिक चिकित्सा दिवस मनाया गया और अभी डॉक्टर सीवी आनंद बोस ये दोस्तों पश्चिम बंगाल के नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2022 घोषित कर दिया है होमर को, और वहीं कॉलिंस डिक्शनरी के बारे में हम लोगों ने बात की थी कि परमा क्राइसिस चुनी गई है। ओएनजीसी के नए अध्यक्ष बना दिए गए हैं अरुण कुमार सिंह, और पेरिस 2024 के ओलंपिक और पैरालंपिक के शुभंकर के रूप में अभी फ्रीजियन कैप को चुना गया है। इसके बाद दोस्तों भारत जो है ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक यानी स्टील प्रोड्यूसिंग कंट्री बन चुका है। भारत का स्थान चाइना के बाद आता है, यानी फर्स्ट पर जो है वो है चाइना। कोरोना के बाद नई कंपनियां खोलने के मामले में यूपी देश के सेकेंड पोजीशन पर है, फर्स्ट पर महाराष्ट्र है, थर्ड पर दिल्ली आ चुका है। बिली जीन किंग कप का खिताब जीत लिया है स्विट्जरलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हरा करके, और वहीं यूरोपियन वर्क काउंसिल की स्थापना करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है विप्रो। मेटा इंडिया का नया हेड बना दिया गया है संध्या देवनाथन को। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे जिनको आपने कल की वीडियो का रिवीजन कर लिया है। अब हम लोग आज का करंट अफेयर देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन, विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों जिस दिन वर्ल्ड मेंस डे मनाया जाता है उसी दिन विश्व शौचालय दिवस भी मनाया जाता है। ये मनाया जाता है 19 नवंबर को प्रत्येक वर्ष, शौचालय के महत्व को बताने के लिए और खुले में शौच मुक्त करने के लिए के अभियान को बढ़ावा देने के लिए भी ये दिवस मनाया जाता है। 2013 से इसकी शुरुआत करी गई थी। इस बार की इसकी थीम रखी गई है मेकिंग द इनविजिबल विजिबल, ठीक है, मेकिंग द इनविजिबल विजिबल. संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा दोस्तों 2013 में इसको मान्यता मिली है। अच्छा, इस बार 19 नवंबर को ग्रामीण भारत में स्वच्छता रन का आयोजन भी किया गया शौचालय दिवस के अवसर पर। स्वच्छ भारत मिशन एक बहुत बड़ी योजना है भारत सरकार की, और स्वच्छ भारत मिशन का ही एक हिस्सा ये भी है। शौचालय मुक्त भारत भी अभियान चलाया गया था, ठीक है। चलो तो फिलहाल हम लोग नवंबर मंथ के अभी के जितने भी महत्वपूर्ण दिवस आए हैं उनको रिवाइज कर लेते हैं, जैसा कि मैंने कल आपसे वादा किया हुआ था। एक नवंबर को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया, लेकिन ये वाला वेगन वाला था, ठीक है ना। मैंने आपको बताया एक अक्टूबर को वेजिटेरियन वाला और एक नवंबर को वेगन वाला शाकाहारी दिवस। इकतीस अक्टूबर से छह नवंबर को सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया गया। पांच नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता सप्ताह, सात को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता सप्ताह जागरूकता दिवस सॉरी, और चार अक्टूबर को वहीं पर मनाया जाता है विश्व कैंसर दिवस, ये भी याद रखेंगे यहीं से। पंद्रह नवंबर जनजातीय गौरव दिवस इस बार मनाया गया बिरसा मुंडा जी की जयंती के अवसर पर। आठ नवंबर को रेडियोग्राफी और नौ नवंबर को राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस मनाया गया। ग्यारह को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाते हैं हम लोग मौलाना अबुल कलाम जी की आजाद जी की जयंती पर। बारह नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस, बारह को ही लोक सेवा प्रसारण दिवस।
16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस और 16 नवंबर को ही राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया गया। सत्रह को तीन इंपॉर्टेंट डे आए, राष्ट्रीय मिर्गी दिवस, अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस और इस बार विश्व दर्शन दिवस भी मनाया गया। 18 नवंबर को राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा दिवस भी मनाया गया और 19 को शौचालय दिवस। आगे, हाल ही में कॉमरोस में भारत के नए राजदूत कौन बनाए गए? तो दोस्तों कॉमरोस में भारत के नए राजदूत बना दिए गए हैं बंडारू बिल्सन बाबू। कौन? बंडारू बिल्सन बाबू। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है, Bandaru Wilson Babu to take over as next ambassador to Comoros. Comoros एक देश है, अभी मैं आपको वर्ल्ड मैप में भी दिखाऊंगा। ये इससे पहले रिपब्लिक ऑफ मेडागास्कर में थे भारत के राजदूत और अब यूनियन ऑफ कॉमोरोस में नियुक्त किए गए हैं। क्लियर? 2004 बैच के ये आईएफएस यानी इंडियन फॉरेन सर्विसेज के ऑफिसर हैं। कॉमरोस के बारे में अभी बात करेंगे, लेकिन पहले हम लोग रिवाइज कर लेते हैं पिछले दिनों में कौन-कौन से राजदूत नियुक्त किए गए हैं। तो यहाँ पर मैं पूरी लिस्ट आपको शो करा रहा हूं, राजदूत और किन देशों में भारत के राजदूत ये नियुक्त किए गए हैं। तो प्रकाश चंद एरिट्रिया में नियुक्त किए गए हैं, संजय कुमार वर्मा कनाडा में नियुक्त किए गए हैं। ऐसे ही नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है और प्रणय वर्मा को बांग्लादेश में नियुक्त किया गया है। सुधाकर दलेला को भूटान में, प्रदीप कुमार रावत को चीन में नियुक्त किया गया है और वहीं नवीन श्रीवास्तव नेपाल में और बंडारू बिल्सन बाबू जो कि अभी तक मेडागास्कर में हुआ करते थे, मेडागास्कर में, लेकिन अब यहां से हटा करके बना दिए गए कॉमरोस के। क्लियर? सीबी जॉर्ज जापान के, ये इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा। आदर्श स्वीका कुवैत के राजदूत हैं, भारत, भारत के राजदूत हैं कुवैत में। अवतार सिंह गिनी गणराज्य में और पार्थ सतपथी बोस्निया और हर्जेगोविना में है। अपूर्व श्रीवास्तव स्लोवाकिया गणराज्य में, डॉक्टर राजेश रंजन कोटे डी आइवर जिसे हम लोग आइवरी कोस्ट कहते हैं, यहाँ पर भारत के राजदूत हैं। जो जो रेड कलर में है इनकी नियुक्ति अभी रिसेंटली हुई है, तो इनका नाम आप याद रखेंगे। चलिए तो वर्ल्ड मैप में देखते हैं हम लोग कॉमरोस है कहाँ पर। तो वर्ल्ड मैप में आप देखोगे सबसे पहले ये रहा अपना प्यारा भारत। यहाँ से अगर आप नीचे की तरफ आओगे, देखो अगर आप कॉमरोस ढूंढने जाओगे ना तो जल्दी नहीं मिलेगा, आपको पहले आना है मेडागास्कर की तरफ। यहाँ पर ये बड़ा सा देश है मेडागास्कर, जितना ही बड़ा देश है मेडागास्कर उतना ही छोटा है कॉमरोस। देखो आप, ये रहा कॉमरोस, छोटा सा ये रहा कॉमरोस, ठीक है। तो इसी कॉमरोस के नियुक्त किए गए हैं, जहाँ की कैपिटल होती है मरोनी। क्या कैपिटल होती है? यहाँ की कैपिटल मरोनी होती है और मरोनी के ही भारत में अब नए राजदूत होंगे यहाँ पर, ठीक है, मरोनी के पास में। यहाँ के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं वह है अजाली असामोनी। मुद्रा है यहाँ पर कोमोरियन फ्रैंक। आगे बढ़ते हैं, अगला है हाल ही में सबसे कम उम्र के विश्व के नंबर वन एटीपी खिलाड़ी कौन बने? तो वो बन गए हैं कार्लोस अल्कराज। कार्लोस अल्कराज विश्व के नंबर वन एटीपी यानी कि एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल खिलाड़ी बन चुके हैं। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, Carlos Alcaraz become youngest world number one men's tennis after maiden grand slam. अब देखो इन्होंने यूएस ओपन जीता हुआ था और उसके बाद अब जाकर के ये वर्ल्ड नंबर वन बन गए हैं एटीपी के खिलाड़ी, ठीक है ना, नंबर वन स्थान पर पहुंचने वाले। सबसे कम उम्र के बने हुए हैं। इन्होंने लेटन हैविट का रिकॉर्ड तोड़ा है जो कि ऑस्ट्रेलिया के थे। इनके नाम 20 साल दो दिन की उम्र में बनने का रिकॉर्ड था, ये 19 साल 214 दिन के ही बन चुके हैं। अच्छा, एटीपी यानी एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल, एक इसके द्वारा रैंकिंग जारी करी जाती है। ये टेनिस के खिलाड़ी हैं और कहाँ के हैं? स्पेन के रहने वाले हैं। अच्छा, एक चीज और, अब जब भी टेनिस की बात आती है ना तो ग्रैंड स्लैम में आपको रिवाइज कराता हूँ। तो कार्लोस अल्कराज जैसे आए हुए हैं तो इन्होंने यूएस ओपन जीता है। तो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, कौन कौन से? एक तो होता है ऑस्ट्रेलिया ओपन, फिर होता है फ्रेंच ओपन, फिर इसके बाद होता है विंबलडन ओपन, ठीक है ना, फिर होता है लास्ट में यूएस ओपन। बिल्कुल इसी सीरियल में चलता है ये प्रत्येक वर्ष, याद रखिएगा। तो क्विकली हम लोग एक रिवीजन मार लेते हैं ना, जिससे आपको सब याद हो जाए। तो यहाँ पर मैं आपको पुरुषों का बता रहा हूं और यहाँ पर महिलाओं का लिखूंगा नहीं क्योंकि टाइम ज्यादा ना लगे, मैं बोलता जाऊंगा, आप लोग अगर नोट करना चाहो तो नोट कर लेना। ऑस्ट्रेलियन ओपन के दोस्तों मेंस सिंगल, यहाँ पर मैं मेन लिख दे रहा हूँ, यहाँ पर विमेन लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना, जिससे दोनों आप याद करते चलो। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन का मेन सिंगल इस बार जीता राफेल नडाल ने, जो कि दोस्तों इक्कीसवां जीते थे, उसके बाद फ्रेंच ओपन जीत करके वो बाईसवां जीत गए। तो ये स्पेन के हैं राफेल नडाल। यहाँ पर महिलाओं में अगर बात करें तो एस्ले बार्टी ने जीता था, एस्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की हैं, इसके बाद वो संन्यास ले ली थी। फिर फ्रेंच ओपन में बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया राफेल नडाल एक बार फिर से जीते, यहाँ पर वो जीतते ही बाईसवां खिताब अपना कंप्लीट कर लिए और दुनिया में सबसे ज्यादा ये ग्रैंड स्लैम जीतने वाले खिलाड़ी बन गए। कौन? राफेल नडाल, स्पेन के। विमेन्स सिंगल में अगर बात करें तो ईगा स्वेतक ने जीता। ईगा स्वेतक कहाँ की हैं? ये पोलैंड की रहने वाली हैं ईगा स्वेतक, ठीक है, इन्होंने जीत लिया। और इसके बाद फिर विंबलडन ओपन आया, विंबलडन ओपन को नोवाक जोकोविच ने जीत लिया, सर्बिया के खिलाड़ी हैं, इनका 21 ग्रैंड स्लैम हो गया, ठीक है। इसके अलावा एलिना रेबकिना, इन्होंने विमेन सिंगल जीत लिया। एलिना रेबकिना ये कजाकिस्तान की रहने वाली हैं, ठीक है। फिर यूएस ओपन आता है और यूएस ओपन को जीत लिया है कार्लोस अल्कराज ने। फिर महिलाओं में अगर बात करें तो इसको ईगा स्वितक एक बार फिर से जीत ली, तो पोलैंड की जो ईगा स्वितक हैं जो कि जीती हुई थी फ्रेंच ओपन, वही जीत ली इसको भी, ठीक है। तो ये चारों आप याद रखेंगे, क्लियर। अगला, पीएम मोदी ने कहां पर no money for terror global meet का उद्घाटन किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में पीएम मोदी ने नो मनी फॉर टेरर नाम की एक ग्लोबल मीट का आयोजन किया नई दिल्ली में। कहां पर? नई दिल्ली में। यहाँ पर आप देख पाओगे PM Narendra Modi inaugurate no money for terror global meet on November 18। NMFT के नाम से कॉन्फ्रेंस था, no money for terror global meet, और ये समिट बेसिकली इसी मुद्दे पर थी कि टेरर को जो फंड मिलता है ना, टेरर फंडिंग होती है, आतंकवाद को जो फंड किया जाता है वो कैसे रोका जा सके, उस पर कैसे कार्रवाई किया जा सके, एफएटीएफ की मदद कैसे ली जा सके, ठीक है। तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ, पीएम मोदी ने इसको इसका उद्घाटन किया है। इसमें कई देश भाग लिए। आपको एफएटीएफ से याद आ रहा होगा एक चीज, क्या?
एफएटीएफ ने अभी पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटा दिया था, बहुत बड़ी न्यूज बनी थी। पाकिस्तान काफी सालों से ग्रे लिस्ट में था, इसको अभी हटा दिया गया। और इसके साथ ही साथ इसने म्यांमार को, म्यांमार को ग्रे लिस्ट में डाल दिया था, ठीक है। तो ये भी आप याद रखें, वर्तमान में म्यांमार, ईरान और उत्तर कोरिया ये ब्लैक लिस्ट में है, जबकि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से बाहर आ गया है, वहीं यूएई ग्रे लिस्ट में है, ठीक है। चलो, एफएटीएफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। किस राज्य सरकार ने तीन ट्रांसजेंडर्स को सरकारी स्कूल शिक्षकों के रूप में नियुक्त किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में कर्नाटक राज्य सरकार ने पहली बार, इंडिया के इतिहास में पहली बार किसी ट्रांसजेंडर्स को सरकारी स्कूल टीचर के रूप में नियुक्त किया है। तो ये तीन ट्रांसजेंडर्स नियुक्त किए गए हैं गवर्नमेंट स्कूल टीचर के रूप में, और ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है कर्नाटक। यहाँ पर आप द हिंदू का आर्टिकल देख पाओगे, three transgenders persons in final list of those selected for teacher post in Karnataka. Actually में यहाँ पर टीचर्स की भर्ती के लिए आई थी वैकेंसी, और उसके पहले ही सरकार ने अनाउंस किया था कि एक परसेंट सीटें जो होंगी वो रिजर्व होंगी। अब इन एक परसेंट सीट में डेढ़ सौ पद होने थे, लेकिन इसमें केवल तीन को ही आ, मिल पाया मौका, मतलब तीन ही ट्रांसजेंडर। अब हो सकता है वो लोग फिलअप किए हों या फिर क्वालिफाई करने में इतने ही आ पाए हों। ये तीन रहे हैं सुरेश बाबू, रवि कुमार वाई आर और अश्वत्थामा। इन तीनों को सरकारी स्कूल में शिक्षक बनाया गया है और ये ऐसा करने वाले ये पहले ट्रांसजेंडर्स बन गए हैं, ठीक है। तो एक तो पढ़ाएंगे अंग्रेजी, बाकी दो पढ़ाएंगे सामाजिक विज्ञान। फिलहाल जब भी आरक्षण की बात आ रही है और कर्नाटक की बात आ रही है तो पिछले वाले भी रिवीजन करना बात बनता है। तो दोस्तों कर्नाटक ये वही गवर्नमेंट है जो एक परसेंट सीटें ऐसे ही पुलिस में भी आरक्षित की है, ऐसे ही विभिन्न सरकारी पदों में भी आरक्षित करने की घोषणा किया हुआ था। कर्नाटक सरकार ने भी रिसेंटली एससी और एसटी का भी आरक्षण का जो परसेंटेज है वो बढ़ाया है, कोटा बढ़ाया है। कितना? एससी कम्युनिटी का 15 परसेंट से बढ़ा करके 17 परसेंट कर दिया और वहीं एसटी का 3 परसेंट से बढ़ा करके 7 परसेंट कर दिया। तो एसटी का 7 परसेंट और एससी का 17 परसेंट। इसके अलावा कर्नाटक राज्य सरकार ने 2 परसेंट स्पोर्ट कोटा भी बढ़ाया था, यानी कि जो स्पोर्ट में है खिलाड़ी हैं उनको 2 परसेंट आरक्षण मिलेगा। तो ये सारी चीजें आप कर्नाटक से याद रखेंगे। कर्नाटक चलिए देख लेते हैं थोड़ा सा कहाँ पर है इंडिया के मैप में, यहाँ पर है कर्नाटक। बेंगलुरु इलेक्ट्रॉनिक सिटी इसकी कैपिटल है। बेंगलुरु में ही दोस्तों, बेंगलुरु के जो संस्थापक माने जाते हैं केम्पेगौड़ा जी, इनकी अभी 108 फीट ऊंची प्रतिमा का उद्घाटन अभी किया गया है। किसके द्वारा किया गया? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। यहाँ के सीएम बसवराज एस बोम्मई हैं, बीजेपी पार्टी से हैं। गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत। यहाँ पर दोस्तों बेगूर झील है, बेलंदूर झील है। इसके अलावा बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। बांदीपुर और नागरहोल दोनों पूछा जाता है। यक्षगान कर्नाटक का प्रमुख लोक नृत्य है। आगे बढ़ते हैं, अच्छा, राजकीय पशु में भारतीय हाथी है, राजकीय पक्षी है भारतीय रोलर और राजकीय फूल है कमल। अगला, Nalnada until we meet again नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इस पुस्तक को लिखा हुआ है दोस्तों गौतम बोरा ने। गौतम बोरा की ये पुस्तक है Nalnada until we meet again. Gautam Bora ये आपको दिख रहे हैं, ये काफी फेमस राइटर हैं। इन्होंने अपनी पुस्तक लॉन्च किससे करवाई, यानी विमोचन किससे करवाया? रस्किन बॉन्ड से। रस्किन बॉन्ड अगेन ये ये भी अपने आप में बहुत बड़े लीजेंड राइटर हैं और इनकी पुस्तकें आती रहती है रस्किन बॉन्ड की, मैंने बहुत सारी पुस्तकें आपको बताई हुई हैं, ठीक है। तो गौतम बोरा जो है अपनी पुस्तक इनसे लॉन्च करवाने गए हैं, तो इसलिए कंफ्यूज नहीं होना, लिखा गौतम बोरा नहीं है, ठीक है ना, रस्किन बॉन्ड से इन्होंने लॉन्च करवाया हुआ है। तो अच्छा, गौतम बोरा की एक और पुस्तक आई थी जिस जो कि बहुत ज्यादा फेमस हुई थी, मुद्रीकरण इनोवेशन। मुद्रीकरण इनोवेशन जो पुस्तक थी उसी के लेखक है और इन्होंने अब Nalnada until we meet again नाम की पुस्तक लिखी है। आगे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वतंत्रता सेनानियों के पेंशन दोगुनी करने की घोषणा करी? तो दोस्तों अभी हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने अनाउंस किया है कि जितने भी स्वतंत्रता सेनानी थे जिनको जो भी पेंशन मिला करती थी, जो कि दस हजार मिला करती थी, अब वो बढ़ा करके डबल कर दी गई है, बीस हजार रुपए कर दी गई है, ठीक है। तो ये स्वतंत्रता सेनानियों के लिए एक बहुत ही गुड न्यूज है। Pension of freedom fighters double in Maharashtra, ठीक है। तो अब देखो, अब स्वतंत्रता संग्राम सेनानी में जो भारत की स्वतंत्रता में थे वो मराठवाड़ा मुक्ति संग्राम में या फिर गोवा मुक्ति आंदोलन में, इन सब के सम्मिलित, इन सब में जो सम्मिलित थे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, उन सबको इसका लाभ मिलेगा। इसके अलावा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की श्रेणी के तहत मराठा उम्मीदवार जो होंगे इनको नौकरियों का कोटा का भी लाभ उठाने की अनुमति मिलेगी। इसकी भी मंजूरी मिल गई महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। क्लियर है? महाराष्ट्र आया है तो चलो इसको भी देख लेते हैं मैप में। जस्ट कर्नाटक के ऊपर है महाराष्ट्र, ठीक है। अभी कर्नाटक के बारे में हम लोग जाना है, महाराष्ट्र देख लो। अब देखो यहाँ पर क्लियरली आपको दिख रहा होगा ना किसी किसी कौन सा कौन सा बॉर्डर शेयर करता है। जैसे महाराष्ट्र जो है ये गुजरात से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और गोवा से अपना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। अच्छा, एकनाथ शिंदे शिवसेना पार्टी से यहाँ के सीएम है, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी जी। यहाँ पर झीलों की अगर बात करें तो लोनार झील जरूर याद रखिएगा। ऐसा कहते हैं कि ये उल्का पिंड के गिरने से बनी है पचास हजार साल पहले, और ये पिंक कलर की हो जाती है जब कभी इसका मन होता है तो। तो पिंक झील भी यानी गुलाबी झील के नाम से भी जानी जाती है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा चंदोरी राष्ट्रीय उद्यान, भीमाशंकर, ये सभी हैं, भोर घाट, थाल घाट, ठीक है, अंबा घाट दर्रे हैं। और औरंगाबाद बहुत ही प्रमुख चर्चित स्थल है क्योंकि यहीं पर अजंता और एलोरा की गुफाएं हैं। प्रमुख लोक नृत्य में लावड़ी जो है ये प्रमुख लोक नृत्य है। आगे अगला, cgl के बारे में बात करूंगा, 20 तारीख आज है, 20 तारीख, और मैंने आपको बताया था 20 के बाद ऑफर एंड हो जाएंगे। तो 20 नवंबर यानी आज लास्ट डेट है। आज के लिए अगर आप बैच लेते हो तो आपको पूरा का पूरा कंप्लीट gk मिलेगा, gs मिलेगा, स्टैटिक मिलेगा, इसके अलावा आपको topic by topic current affair मिलेगा। अगर आप इस बैच को अभी भी परचेज कर लेते हो ना, तो अभी आपके पास मौका है काफी अच्छा खासा। आपका एग्जाम 1 तारीख से 13 तारीख तक होना है और ऐसे में आप छोटी-छोटी वीडियोज के माध्यम से बहुत ही अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं हर एक टॉपिक को। तो मात्र 249 में है अभी के लिए, इसको जाकर के आप एमजेटी ऐप पर परचेज कर पाओगे। कोई भी आपको प्रॉब्लम है, इशू है या फिर इसके रिगार्डिंग जानना चाहते हैं, जानकारी चाहते हैं, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके संपर्क कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, हाल ही में दक्षिण कोरिया में आयोजित 15वीं एशियाई एयरगन चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितना गोल्ड मेडल जीता है? तो दोस्तों अभी साउथ कोरिया में 15वीं एशियाई एयरगन चैंपियनशिप हुई, इसमें भारत ने 25 गोल्ड जीते हुए हैं। अब देखो 25 तो इनका गोल्ड ही था, ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। ओवरऑल मेडल था 38, लेकिन जिसमें से 25 तो केवल केवल गोल्ड ही था, मतलब 38 में 25 गोल्ड। और मैं आपको कई बार कह चुका हूं कि शूटिंग में ना बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देता है इंडिया, हालांकि बड़े टूर्नामेंट में उतना स्कोर नहीं कर पाता है मेडल्स का, लेकिन बाकी के जो एशिया वगैरह लेवल के जो भी मैच होते हैं उसमें काफी अच्छा स्कोर करता है। यहाँ पर आप देख पाओगे पच्चीस जो है ये गोल्ड इंडिया जीता। अच्छा एक चीज और, 28 गोल्ड इवेंट टोटल थे, 28 में से 25 गोल्ड केवल भारत के ही पास आ गए। ये भी एक अपने आप में अद्भुत रिकॉर्ड है। तो दक्षिण कोरिया के डेगू में ये आयोजित किया गया था 9 से 19 नवंबर के बीच में, जिसमें 25 गोल्ड, 9 सिल्वर और 4 कांस्य सहित कुल 38 पदक भारत की झोली में आए। आगे जियो स्मार्ट इंडिया 2022 शिखर सम्मेलन, इसका उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इसका उद्घाटन किया गया दोस्तों हैदराबाद में। ये जियो, ये वाला जियो नहीं है, ये जियो है ये वाला जियो, ठीक है, पृथ्वी वाला, धरती वाला जियो। तो जियो स्मार्ट इंडिया 2022 समिट जो है ये हैदराबाद में आयोजित किया गया है। यहाँ पर आप देख पाओगे 15 से 17 नवंबर के बीच में ये आयोजित किया गया हैदराबाद में। इसके लिए एक कैंपेन भी चलाया गया था, hashtag geo spatial by default empowering billions करके, ठीक है। तो केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के जो मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत जी, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। इसका उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन करना, यानी कि गरीबी हटाना, कम करना, जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज का मुकाबला करना, व्यापार और जीवन स्तर में सुधार करना। ये सभी प्रमुख उद्देश्य के साथ जियो स्मार्ट इंडिया 2022 समिट का आयोजन किया गया हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय सेना प्रमुख को पेरिस में गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में भारतीय थल सेना के जो प्रमुख हैं मनोज पांडे जी, लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे जी, इनको पेरिस में, पेरिस यानी फ्रांस की राजधानी, यहाँ पर गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है। आप देख पाओगे article, army chief general Manoj Pande receive guard of honour at Les Invalides in Paris, ठीक है। तो यहाँ पर इनको सम्मानित किया गया है। ये एक्चुअली में फ्रांस के दौरे पर अभी हैं चार, चौदह तारीख से सत्रह नवंबर के बीच में, और वहां पर इन्हें सम्मानित किया गया। अच्छा, इससे पहले अभी दो महीने पहले ये पांच तारीख से आठ सितंबर तक नेपाल की चार दिवसीय यात्रा पर थे। वहां पर नेपाल की जो प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी, इन्होंने नेपाल की सेना के जनरल की मानद पदी, मानद उपाधि इनको दी हुई थी। और मैं आपको कई बार बता चुका हूं, देखो नेपाल और भारत के बीच में ये एक परंपरा है। नेपाल के जो सेना, नेपाल की जो प्रेसिडेंट होती हैं वो भारत के थल सेना अध्यक्ष को देते हैं ये पद जनरल की, यानी वहां के थल सेना अध्यक्ष की। और नेपाल के जो सेना प्रमुख होते हैं वो भारत आते हैं और भारत में उनको दिया जाता है भारत के थल सेना अध्यक्ष की उपाधि। ये एक परंपरा चलती आ रही है, तो ये तो पहले से ही था, ठीक है, और ये वाला इस बार भी हुआ है, क्लियर है। तो ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन थे आपके सामने। आई होप आपको वीडियो आई होगी पसंद, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है, कुछ भी यूजफुल लगा है वीडियो में, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के पास। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था फीफा वर्ल्ड कप का कौन सा संस्करण आयोजित किया जा रहा है 2022 में, तो वो है बाईसवां, ठीक है। आज इसे यानी 20 तारीख से शुरू हो रहा है। हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति अनुच्छेद 217 में कहा गया है इसके बारे में। इसके अलावा आज आपको क्या बताना है, बक्सा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला ये क्वेश्चन है। ये टाइगर रिजर्व बहुत बार पूछा गया है, बताइएगा जरूर। स्टील उत्पादन के मामले में भारत किस स्थान पर है, दोनों क्वेश्चन के बारे में आपको जो भी पता होगा डिटेल में जरूर आंसर करना। वीडियो कैसी लगी है ये भी मुझे बता देना। और इसकी क्विज और पीडीएफ आपको फ्री में मिलती है एनजेटी ऐप पर, वहीं पर आपको कोर्सेज वगैरह भी मिल जाएंगे, लेना होगा आप तो जाकर के लिख सकते हैं, हमारी ई बुक भी आती है, ठीक है। टेलीग्राम पर आपको वन लाइनर दिया जाता है। फिलहाल इतना ही रखते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।